दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने डिफेंस क्लासेस में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी जीडी के NORMALIZATION को लेकर के। बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर NORMALIZATION कितना होगा, यानी किस शिफ्ट में कितना NORMALIZATION होगा, कितने नंबर हमारे बढ़ सकते हैं NORMALIZATION में। दोस्तों देखिए, अगर हम लोग बात करें या एसएससी के पिछले कुछ ट्रेंड को देखिए, देखिए जो एक दो साल पहले होता था वो NORMALIZATION का कोई कुछ मतलब नहीं होता था, कब किसका कितना क्या हो जाए। लेकिन अभी जो पिछले दो तीन एग्ज़ाम हुए हैं, अभी आपका सीजीएल का रिजल्ट आया है, आप लोगों ने देखा होगा, और कल आपका जो है सीजीएल का मार्क्स भी अपलोड हो जाएगा, आप लोग जा करके देख सकते हो। तो इन सब ट्रेंड को देखते हुए मैं बताऊँ आपको, तो देखो जो आपका NORMALIZATION है, ठीक है, NORMALIZATION में आप लोगों के देखिए जो शिफ्ट जो है आपकी इजी थी, जो इजी थी उसमें देखो क्या है कि जितने आपके मार्क्स आए उतने ही रह सकते हैं, या हो सकता है एक दो नंबर तीन नंबर आपके माइनस भी हो सकते हैं, आपके एक दो तीन नंबर आपके माइनस भी हो सकते हैं। लेकिन जो शिफ्ट आपकी हार्ड थी, जो मॉडरेट थी, उसमें आपके निश्चित रूप से मान चलिए पाँच से सात नंबर आपके ज़रूर बढ़ने वाले हैं, उसमें आपके पाँच से सात नंबर ज़रूर बढ़ने वाले हैं, यानी उन शिफ्ट में आपके पाँच से सात नंबर आपको ज़रूर इंक्रीज होकर के देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग इसका देख लीजिए आपका किस शिफ्ट में एग्ज़ाम था। कुछ शिफ्ट जो है ऐसा नहीं कह सकता हूँ कि बहुत ज़्यादा इजी थी, लेकिन हाँ हो सकता है अगर अच्छा मैक्सिमम से मैक्सिमम जो शिफ्ट इजी थी उसमें कितने मार्क्स कम हो सकते हैं, तो मैक्सिमम से मैक्सिमम थ्री यानी टू पॉइंट फाइव से लेकर के थ्री तक, जो बहुत इजी भी रहा होगा तो, ठीक है ना। और बाकी जहाँ तक मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा आपके एक दो नंबर ही माइनस होंगे, ज़्यादा माइनस नहीं होगा आपका। हाँ, लेकिन इंक्रीज होने की बात करें NORMALIZATION में जो शिफ्ट आपकी हॉट थी उसमें कम से कम आपके चार पाँच छः सात आठ इतने तक भी नंबर आपके इंक्रीज हो सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपकी जो उम्मीद करता हूँ जितने NORMALIZATION से संबंधित क्वेश्चन थे आपके आपके समाप्त हुए होंगे। अगर आप लोगों को लगता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you, जय हिंद।